है काईज वट्स आप लिजे स्टार्ट करते हैं देखिए आज हम बात करेंगे एनवार्मेंट एंड इकलोजी सेप्टेमबर 2019 मन्त के जो करंट अफेर है हिंदू विजन इंसाइट सभी से कवर होंगे लिजे स्टार्ट करते हैं देखिए जो इंपोर्टेंट आर्टिकल है जैसे कि फर्स आर्टिकल के अगर हम बात करें दो देखिए रिपोर्ट पब्लिस की गई थी IPCC के दवारा IPCC क्या है इंटर्गमेंटल पैनर फो क्लाइमेट चेंज ठीक है और IPCC के दूसरी रिपोर्ट 1.5 डिग्री सेल्चेस रिपोर्ट भी 2018 में पब्लिस हुई थी यह आ फ्रोजन कंपोनेंट ओफ एर्थ सिस्टम ठीक है मतलब हमारी अर्थ पे कोई भी फ्रोजन कंपोनेंट है जैसे कि स्नू हो गया गलेशर हो गया सी आइस हो गया लेक हो गया आइस लेक हो गया कोई रिवर हो गया पर्माफ्रोस्ट हो गया है ना ठीकि पर्माफ्रोस्ट के बात करें तो permafrost होता है कोई ground हो या कोई भी जगह हो जहाँ पे zero degree ठीक है मतलब चाहे organic material हो frozen वहाँ पे तो zero degree या फिर उससे कम अगर temperature है at least two consecutive years तो उसी को permafrost कहा गया ठीक है guys next देखे परmafrost से इसी से जैसे की climate से related एक ozone layer preservation day भी international day for ozone layer preservation celebration celebrate किया गया 16 सेतंबर को और देखे उसका theme जो था world ozone day 2019 का theme था 32 years and healing ठीक है guys तो आप ये थोड़ा सा ध्यान रखिए इसके बारे में भी क्योंकि ये भी काफी news में रहा था next article के अगर हम बात करें AMOC that is Atlantic meridional overturning circulation ये क्या है देखे इन्यूज में इसी लिए था कि हमारा Indian Ocean जो warm हुआ तो उसकी वज़े से क्या हुआ एक system of current generate हुआ Atlantic Ocean में और उसी को Atlantic meridional overturning circulation कहा गया ठीक है guys और इसका दूसरा जो नाम है वो है Atlantic conveyor belt ठीक है तो देखे ये जो part है हमारे अर्थ का largest water circulation system का जिसको thermo haline कहा जाथ देखे थर्मो का मतलब जो होता है वो होता है temperature और haline का मतलब salinity as you know very well कि ocean में जो salinity ocean saline ही होते हैं ठीक है next article के हम बात करते हैं UN convention on desertification देखे इससे पहले हम बात कर लेते हैं single use plastic की 2022 हमारा target है eliminate करने का इससे और दूसरी बात देखे world environment day 2018 beat plastic pollution declared किया मतलब theme था ये UNEP के दवारा declared किया गया था थोड़ा सा आप धान दखिए तो देखे अब convention on desertification की अगर हम बात करें तो देखे चोधवा जो conference of parties 14th conference of parties था वो UNCCD का वो दिल्ली में मनाय कनवे किया गया और देखे इस वाज देखे इस वाज फर्स टाइम कि इंडिया ने ऐसा कुछ होस्ट किया है तो अगर United Nation Convention to combat desertification की हम बात करें तो इसको 1994 में established किया गया था और legally binding international agreement है ठीक है गाइस next देखे हम बात करते हैं forest plus की देखे forest plus जो है forest plus 2.0 forest plus forest plus जो launch किया गया था इससे पहले किया गया था तो उसमें एक term coined की गई थी iForest वो fuelwood management से related थी ऐसी terms का अब ध्यान रखे UPSC कई बार पुछ लेती है कि ये special word किस चीद से related है 2018 के prelims में भी पुछा हुआ है 2019 में भी पुछा हुआ है कर सकते हो expect next year भी आपको मिलेगा 17 में भी पुछा हुआ है ठीक है गाइस तो देखे forest plus 2.0 है ये officially launch किया गया हमारी ministry of environment, forest and climate change ने US agency for international development के साथ मिलके क्या करेंगे ये ये करेंगे ecosystem management के उपर काम ठीक है गाइस next हम बात करते है एक article और था जिसे की soil organic carbon ठीक है तो वो कोई इतना important कुछ भी नहीं है उस article में तो आप उसको skip कर सकते है next हम बात करते है coal gasification based fertilizer plant इंडिया में जो पहला coal gasification based fertilizer plant setup किया गया ताल्चर है ओडिसा में एक जगे वहाँ पे देखिए coal gasification क्या है कि clean करना coal को technology की सहारे ठीक है तो ये एक technology है जो coal को clean करेगी और इस process में क्या होगा कि coal को convert करेंगे synthesis gas में जिसको syngas भी बोलते है syngas जो mixture होता है hydrogen carbon monoxide का carbon dioxide का ठीक है और इतना कुछ भी important नहीं है इस article में next हम बात करते है bio remediation and bio mining bio remediation एक treatment होता है pollutant का या फिर आप बोल सकते हो कि एक ऐसा process होता है जिसमें micro organisms जैसे की bacteria होगे उनका use करते है क्यों use करते है breakdown करें undesirable substance को बस और कुछ नहीं होता bio mining के अगर हम बात करें तो उसमें भी micro organism का use क्या जाता है to extract metal of economic मतलब metal of economic interest मतलब देखिए सीधी बात है कि metals को अलग करेंगे जो west है उसमे जो गंदगी या जो कुछ भी है west उसमें से metal को अलग करेंगे that is bio mining ठीक है गाईज तो हम बात करते हैं कुछ important articles की जो और भी important articles है देसे एक down to earth magazine में भी आया था शोला forest के बारे में Indian cooling action plan तो देखिए Indian cooling action plan है न ये news में क्यो रहा क्योंकि India को appreciate किया गया United Nation में World Ozone Day जो था न उस दिन इंडिया को appreciate किया गया था कि इंडिया पहला ऐसा country है वर्ल्ड में जिसके पास ऐसा कोई documents है cooling action plan ठीक है गाईज दूसरी हम अगर बात करते हैं next article की जैसे solar grass land है ये down to earth magazine में था आप ध्यान एक बार देख सकते हैं इस article को देखिए solar vegetation जो होता है न ये tropical mountain ncrt में है यार आपको ज़्यादा tension करने की ज़रूद नहीं है जोग्रफी की जो ncrt है उनमें है 11-12 वाली जो cover करेंगे आप solar vegetation tropical mountain forest found in western ghat में पाए जाते हैं ठीक है गाईज दूसरी अगर बात करें solar grassland जो होते हैं उनमें जो trees होते हैं उनकी height 25-35 feet के आसपास होती है ठीक है और यहाँ पे दूसरी बात यह है कि यह store करते हैं large quantity of water on mountain range ठीक है गाईज next article की हम बात करें stable burning issue चलते रहते हैं यार ऐसे issue और एक दूसरा article है जो कि important थोड़ा सा है emission trading scheme से related तो देखे emission trading scheme है ना गुजरात ने launch किया है गुजरात government ने और यह क्या होता है देखे इसमें कुछ भी नया नहीं है emission trading मतलब emission trading scheme में होगा क्या उसमें trade क्या किया जाएगा यार उसमें trade किया जाएगा particular matter है ना वो as a commodity उसको trade किया जाएगा ठीक है और world का first market for trading in particulate matter emission यह होगा ठीक है तो और कुछ भी नया इतना इस article में नहीं है black carbon discuss किया गया है कुछ भी नहीं होता black carbon last year भी news में रहा था black carbon ऐसा कुछ भी नहीं होता यार इसमें क्या होता है यह consist करता है pure carbon कुछ इसकी link forms होती है जैसे की incomplete combustion होता है fossil fuel का, bio fuel, biomass का और इन सब का तो कुछ भी नहीं है था हिंदु में छोटा सा इसे short news में आया था इसलिए और एक India Water Week भी celebrate किया गया था 24-28 September 2019 में नहीं दिल्ली में celebrate किया गया था और इसका जो theme था ना वो ध्यान रख लिए आप कि Water Corporation Coping with 21st Century Challenges ठीक है और कुछ भी इतना important इस article में नहीं था इसी के साथ हमारा ये जो September मंत का current affair था वो खतम करते हैं और एक सरदार सरोवर डैम भी था वो भी आप ध्यान रख लीजिए नर्मदा रिवर पे है और जब इस डैम से डैम बिल्कुल तयार हो जाएगा इससे जब बिजली बनाई जाएगी तो उसको share करेंगे गुजरात मध्यपरदेश और महराष्टरा देखे गाईज इसी के साथ आप इसको like कीजिए सबस्क्राइब suggestion आपके most welcome है इसे के साथ मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ तब तक के लिए bye bye take care